Question number one, exercise 3.5, class 6, mathematics. Like and subscribe बच्चों आप कर देना। Which of the following are true, इनमें कौन से ट्रू हैं? फॉल्स के बारे में कुछ नहीं बताना है, हाँ? नहीं हम बता देंगे, फॉल्स को फॉल्स लिख लेंगे। A if a number is divisible by 3, कोई एक नंबर है जो 3 से डिवाइड करता है, ये 3 3 से कटता है। It must be divisible by 9, क्या 3 9 से कटेगा? तो पहले हमारा क्या हो गया, फॉल्स हो गया, ठीक है ना। इसमें तो कुछ लिखना नहीं था, लिख देते हैं। चलो ट्रू बताना है, ट्रू हम देख लेते हैं कौन सा है। A number is divisible by 9, 9 से 9 कटता है, स्मॉलेस्ट ले लेते हैं। It must be divisible by 3, क्या ये 3 से भी डिविजिबल होगा? बिल्कुल होगा, क्यों 9 क्या होता है, 3 इंटू 3 होता है, तो ये 3 से भी डिविजिबल होगा, ये हमारा ट्रू होता है। Number C, a number is divisible by 18, एक नंबर जो है 18 से डिविजिबल होता है, 18 से डिविजिबल है, कौन सा, 18। If it is divisible by three, by both 3 and 6, a number is divisible by 18, अगर ये divisible by both 3 and 6 होता है तो 18 किसके बराबर होता है, 3 into 6 is equal to 18, तो सी भी हमारा क्या होगा, ट्रू होगा। उसके बाद हमारा डी आ जाता है, a number is divisible by 9, एक नंबर है कोई 9 से डिविजिबल है, होगा कोई नंबर 9 से डिविजिबल है, एंड 10, और ये 10 से डिविजिबल है, यानी इन दोनों नंबर से 10 से डिविजिबल है। तो पहला नंबर कौन सा आएगा, 90 आएगा, ठीक है ना। Then it must be divisible by 90, 90 से डिविजिबल होगा, बिल्कुल सही बात है, ये भी हमारा ट्रू हो गया। ई, ई क्या कहता है, if two numbers are co prime, कोई नंबर को प्राइम, को प्राइम कौन से नंबर होते हैं, जैसे 15 और 16, जिनका कॉमन फैक्टर क्या होता है, 1 होता है। At least one of them be prime, उनमें से एक प्राइम होगा, नहीं, ये भी कंपोजिट है, ये भी कंपोजिट है। प्राइम नंबर वो होते हैं जिनके सिर्फ वो या तो अपना आप से कटते हैं या 1 से कटते हैं। 15 किससे डिवाइड होता है, 1 से भी होता है, 5 से भी होता है, 3 से भी होता है, 15 से होता है। इसी तरह 16 किससे डिवाइड होता है, 2 से भी होता है, 1 से भी होता है, 4 से भी होता है और 8 से भी होता है, 16 से। तो ये हमारे क्या है, दोनों क्या है, कंपोजिट नंबर है। तो ये हमारा क्या हो गया भाई साहब, ये हमारे फॉल्स हो गया। ई के बाद एफ आता है, a number which are divisible by 4, कोई 4 से divisible, it must be divisible by, कोई एक नंबर लेते हैं जो 4 से डिविजिबल, सबसे छोटा 4 से ले लेते हैं, 4 1 द 4। क्या 4 जो 8 से भी डिविजिबल है? नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, फिर फॉल्स हो गया भाई साहब।
A number which is divisible by eight, कौन सा होता है एट से सबसे छोटा एट होता है। Must also divisible by four, ये फोर से डिविजिबल होगा, एट क्या फोर से डिविजिबल होगा? होगा, बिल्कुल होगा, ट्रू हो गया, एट ट्रू हो गया भाई साहब। एच, एच क्या कहता है भाई, if a number exactly divides two number separately, अगर कोई नंबर एग्जैक्टली डिवाइड करता है दो नंबरों को सेपरेटली से, मान लो कोई नंबर आता है हमारा थ्री आता है, ये किससे डिवाइड होता है, थ्री से डिवाइड होता है, एक ये सिक्स होता है, ये किससे डिवाइड होता है, थ्री से भी डिवाइड होता है। It must exactly divide their sum, इनका सम कर लो, three plus six, three plus six is equal to nine, क्या ये थ्री से डिवाइड होगा? बिल्कुल होगा, ट्रू। दो चार और एग्जाम्पल करके इसी तरह आप बना के देख लेना। If a number exactly divide the sum of two numbers, कोई एग्जैक्टली डिवाइड होता है सम ऑफ टू नंबर से, जैसे मान लो नंबर आ जाता है हमारा, एक आ जाता है, थ्री आ जाता है, दूसरा हम क्या ले लेते हैं, फाइव ले लेते हैं, फाइव प्लस थ्री एट, किससे डिवाइड होता है, टू से डिवाइड होता है। It must exactly divide the two number separately, क्या ये टू से डिवाइड होता है? नो। क्या ये टू से डिवाइड होता है? नो। तो हमारा जी नो नो लिखने से अच्छा क्या लिख दो, फॉल्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 3.5 का Class 6 का यहीं ख़त्म हो जाता है। बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था। ओके, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।